नमस्कार दोस्तों, PRB Hindi में स्वागत है। मैं हूं जॉन। आज की वीडियो में हम Microsoft Excel के एक और नए feature की बात करने वाले हैं। Microsoft Excel में subtotal आपने कई बार प्रयोग किया होगा या कई बार आपने सुना होगा, तो आज की वीडियो subtotal के बारे में होने वाली है। Subtotal आप पिवट टेबल के अल्टरनेट की जगह यूज कर सकते हैं। हालांकि पिवट टेबल काफ़ी पावरफुल है और जैसे हमने पिछले वीडियो में पिवट टेबल के बारे में बात कर चुके हैं, तो भी लेकिन अगर आपको subtotal की ज़रूरत पड़ती है तो मुझे लगता है कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी मददगार होने वाली है। Subtotal जैसे कि नाम से ही हम जानते हैं, किसी एक डेटा को उसको टुकड़ों में करके या उसको किसी कैटेगराइजेशन के हिसाब से उसको टोटल करना, ठीक है। तो ये कैटेगराइजेशन किसी भी तरीके से हो सकती है। तो यहाँ पे हमारे पास एक बार पहले subtotal के लिए हम देख लेते हैं कि हमारी क्या कंडीशंस हैं या कैसे हम subtotal के साथ आगे बढ़ सकते हैं, क्या-क्या रिक्वायरमेंट है हमारी या कैसे subtotal लगता है। तो subtotal के जो सिंटैक्स है ये है कि subtotal, उसके बाद फंक्शन नंबर जो प्रीडिफाइंड होता है, और उसके बाद जो हमारी रेंज होगी या जो रेफरेंस नंबर हमें लेने होंगे वो नेम रेंज भी हो सकती है या रेफरेंस नंबर भी हो सकते हैं। तो अब इसके लिए कुछ चीज़ें हमें ध्यान रखने वाली हैं या कुछ शर्तें हैं, आप ऐसा मान सकते हो। तो पहला है कि जिस भी कॉलम को आप subtotal करना चाहते हो वो सॉर्टेड होना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, आपके सबटोटल्स मल्टीपल टाइम आ जाएंगे, डुप्लीकेट हो जाएंगे और वो आपका डेटा का कोई मतलब नहीं रखेगा, ठीक है। दूसरा शर्त ये है कि जो हमारी डेटा रेंज है या जो टोटल जहां पे हमारा पूरा डेटा है वो फिल्टर के रेंज के अंदर होना चाहिए। अगर फिल्टर के रेंज के अंदर नहीं होगा तो जो बचा हुआ डेटा है वो subtotal में काउंट नहीं होगा, जिससे रिजल्ट हमारे अधूरे आएंगे। हम यहाँ पे जो Microsoft Excel में डेटा वाले टैब में जो आउटलाइन रिबन सेक्शन में अगर हम जाएंगे तो वहां पे subtotal का ऑप्शन है, उसको यूज कर सकते हैं, जिससे हमारा subtotal का जो लेआउट है वो काफी बेटर दिखेगा और हम इसमें इसको कोलैप्स और एक्सपेंड भी कर सकते हैं इसके सेक्शंस को। यहाँ पे हमारे पास प्रीडिफाइंड फंक्शन में 1 से लेके 11 तक और 101 से लेके 111 तक हमारे पास दो रेंज होती है, ठीक है। तो दोनों में फर्क यह है कि जो एक सौ, एक सौ एक से लेके 111 तक की रेंज है, इसमें हमारे जो हिडन डेटा है वो काउंट नहीं होते हैं। अब अगर हमारा डेटा हॉरिजॉन्टल में है, जैसे लास्ट टाइम हमने एच लुकअप के लिए देखा था हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डेटा में क्या डिफरेंस है, तो अगर हमारा डेटा हॉरिजॉन्टल फॉर्मेट में है और हमने कोई कॉलम को हाइड किया तो subtotal में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये सिर्फ रो को हाइड होने की जानकारी लेता है, कॉलम को हाइड होने से इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। या आप ऐसा मान सकते हो कि subtotal जो है वर्टिकल डेटा के लिए बनाया गया है, ना कि हॉरिजॉन्टल डेटा के लिए। तो इसीलिए अगर हमारे कॉलम्स हाइड भी होते हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर रो हमारे हाइड होते हैं तो उस टाइम पे हमारा फंक्शन का आउटपुट फर्क पड़ेगा। अगली हमारी कंडीशन है या अगली हमारे फीचर मान सकते हो आप सब टोटल की कि अगर आपने ऑलरेडी सब टोटल लगा रखा है और उसके ऊपर आप दूसरा सब टोटल लगा रहे हो तो ये उस वैल्यू को इग्नोर कर देता है ताकि आपका डेटा सही रहे। एक और आखिरी शर्त या आखिरी इसकी जो कंडीशन है वो देख लेते हैं कि अगर हमारे कोई भी सेल या जिसमें हम सब टोटल लगा रहे हैं, जो कैलकुलेशन की हमारी कॉलम होगी, अगर वो कोई थ्री डी रेफरेंस को अगर रेफर कर रही है या उसमें थ्री डी रेफरेंस है कोई, तो उस केस में हमें वैल्यू एरर दिखेगा। और आखिरी जो एक इसमें आप एडिशनल बोल सकते हो, इसमें यह है कि पहला आर्ग्यूमेंट जो है वो प्रीडिफाइंड नंबर में से ही होगा, जो कि अगली टेबल में मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसके अलावा अगर हम कुछ डालते हैं तो ये काउंटिंग में नहीं आएगा या कैलकुलेशन एरर आएगी या फॉर्मूला आपका सही से नहीं लगेगा। ये हो गए हमारे सब टोटल के लिए कुछ जो शर्तें थी या कुछ ध्यान में रखने वाली चीजें। तो ये हमारे कुछ या जो प्रीडिफाइंड सारे फंक्शन हैं, ये उनके नाम या उनके कोड हैं। पहले वाले कॉलम में जो हिडन रो को भी एक्सेप्ट करते हैं एक से लेके ग्यारह तक के ये है, और दूसरे कॉलम में हमारे पास जो उनके हिडन रो को इग्नोर कर देते हैं इक्विवेलेंट वो वैल्यूज हैं, और साथ में थर्ड कॉलम में आप देख रहे होंगे कि उनके कौन से फंक्शन हैं ये वहाँ पे डिफाइन किए गए हैं या दिए हुए हैं। तो जैसे average, count, count all, minimum, maximum, product, sum, deviation, ये सारे फंक्शन आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। चलिए एक्सेल शीट की तरफ बढ़ते हैं और इसको अप्लाई करके देखते हैं, ठीक है, क्या फर्क है आपको वहाँ पे मालूम पड़ जाएगा। हम जैसे एक्सेल शीट में आ गए हमारी, जैसे अभी हम एक बार सब टोटल के लिए पहले कंडीशन डिफाइन कर लेते हैं या क्या सब टोटल लगाना है एक बार ये हम पहले वो कर लेते हैं, अपने हिसाब से हम आइडेंटिफाई करते हैं या हमारी क्या रिक्वायरमेंट है ये पता कर लेते हैं। सपोज करिए कि यहाँ पे मेरे पास सेगमेंट है कंज्यूमर, कॉर्पोरेट और होम ऑफिस। तो एक तो मैं ये चाहता हूँ कि मैंने consumer office, consumer home office या जो ये सेगमेंट वाइज है मैंने कितनी सेल करी है, ठीक है, ये मेरी अगर रिक्वायरमेंट है तो मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, जैसे हमने अभी बोला कि हम यहाँ से डाटा टैब में जाएंगे, ठीक है, डेटा टैब में जाने के बाद में आउटलाइन सेक्शन और आउटलाइन में सब टोटल सेक्शन, ये जैसे हमारा डेटा टैब हो गया, ठीक है, यहाँ से हमें लास्ट में आना है आउटलाइन वाले सेक्शन में और यहाँ पे हमारे को सिलेक्ट करना है सब टोटल वाला ऑप्शन। जैसे हमने बोला कि जिस सेगमेंट में, जिस कॉलम में हमें सब टोटल करना है उसको हमें सॉर्ट करना है, तो यहाँ पे पहले मैं सेगमेंट वाइज डेटा देखना चाहता हूँ तो सेगमेंट को मैं सॉर्ट कर लेता हूँ, ठीक है। सेगमेंट को सॉर्ट करने के लिए जो पहले से हमने फिल्टर लगा चुके हैं, ठीक है, यहाँ पे आपके पास ऑलरेडी हम डेटा टैब में ही हैं, तो डेटा टैब में आप कोई भी सॉर्ट हो सकता है, असेंडिंग टू डिसेंडिंग या डिसेंडिंग टू असेंडिंग, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपका डेटा सॉर्टेड होना चाहिए, एक सीक्वेंस में होना चाहिए। अभी के लिए मैं इसको असेंडिंग से डिसेंडिंग या ए टू जेड ऑर्डर में सॉर्ट कर लेता हूँ। जैसे आप देख रहे होंगे डेटा सॉर्ट हो गया। या अभी यहाँ पे हमने रिक्वायरमेंट एनालाइज करी थी कि सेगमेंट वाइज सेल्स का हमें टोटल देखना है, जो हमारा डेटा का रेंज है इसके अंदर हमने क्लिक किया और सब टोटल में क्लिक करते हैं।
तो यहाँ पे हमारे पास पहला ऑप्शन है कि एट ईच चेंज इन करके, जो आप ये ऑप्शन देख रहे हैं, यहाँ पे हमारे पास जितने भी हमारे इस डेटा में कॉलम्स हैं वो सारे आने वाले हैं। मैंने कुछ कॉलम को हाइड कर रखा है, इसलिए हो सकता है कि आपको रेंज में नहीं दिख रहे हैं, फिर भी यहाँ पे दिख रहे होंगे, ठीक है। तो अभी के लिए हमें क्या देखना है कि जो हमारी चेंज कहाँ पे हो, अगर सेगमेंट में हो तो हम यहाँ पे सेगमेंट में चूज करेंगे। अगर चेंज होती है सेगमेंट में तो हमें क्या फंक्शन यूज करना है, अब ये हमारे ऊपर है। जैसे हमने वहाँ पे देखा कि जो हमारे पास 11 फंक्शन अवेलेबल हैं, ठीक है, वही यहाँ पे भी अवेलेबल आपको दिखेंगे। तो सम करना है, काउंट करना है, एवरेज, मिनिमम, मैक्स, या जो भी आप फंक्शन चाहते हैं ये आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। मैं अभी के लिए सम लेता हूँ, ठीक है। अब सम लेने के बाद में पहला हो गया कि कहाँ पे चेंज होने पे, दूसरा है कि कौन सा फंक्शन, और तीसरा ऑप्शन है कि सब टोटल कौन से कॉलम में लगाना है आपको। तो अभी के लिए हमें सेल्स का देखना था तो मैं सिंपली सेल्स में टिक करूंगा, ठीक है। और यहाँ पे दो तीन ऑप्शन और हैं, जैसे आप देख रहे होंगे, एक तो है कि रिप्लेस करंट सब टोटल्स। अगर आपने कोई पहले से सब टोटल लगा रखा है तो अगर आप यहाँ पे चेक करते हैं तो नया सब टोटल लगाते ही पुराना वाला हट जाएगा। दूसरा ऑप्शन है कि पेज ब्रेक बिटवीन ग्रुप्स, जब सब टोटल ग्रुप बनाएगा डेटा के, जैसे यहाँ पे हमारे पास तीन अलग अलग सेगमेंट के कंज्यूमर थे तो उन तीनों के बीच में पेज ब्रेक डाल देगा, जिससे आपको प्रिंट करने में आसानी हो सकती है। और तीसरा ऑप्शन है कि समरी बिलो डेटा, तो ये इसका मतलब है कि जो पूरा डेटा रेंज है सब टोटल उसके सबसे लास्ट में लग के आएंगे। आप इसको अगर हटा देते हो तो बाय डिफॉल्ट में टॉप पे सब टोटल का डेटा आएगा। तो अभी के लिए एज it is रहने देते हैं और ओके करता हूं मैं। तो जैसे मैंने ओके किया, आप देख रहे होंगे इसी टेबल में चेंज हुई है, कोई नया टेबल या कोई नया सीट नहीं बना है, ठीक है। और यहाँ पे आप अगर देख रहे होंगे तो यहाँ पे हमारे पास आउटलाइन के लिए कुछ ऑप्शंस आ गए, ठीक है। और ये पूरी लाइनिंग आप देख रहे होंगे, ठीक है। तो अब इसमें जैसे हम दो नंबर पे क्लिक करते हैं अभी के लिए, जैसे ये दो लेयर हैं, एक दो तीन, ठीक है। तो पहला लेयर अभी बाय डिफॉल्ट जो बिल्कुल जीरो लेवल में चला गया, जो ग्रैंड टोटल है हमारे सेल्स का, ये हो गया, ठीक है। अगर सेकेंड लेवल पे आते हैं तो हमारे पास जो तीनों सेक्शन थे उनके सम आ गए। और अगर हम लेयर थ्री में जाते हैं या लेवल थ्री में जाते हैं तो हमारा पूरा पूरा डेटा हो गया। और जैसे आप यहाँ पे देखेंगे, मैं इसको ब्रेक करने की कोशिश करता हूँ तो जैसे कंज्यूमर यहाँ पे खत्म हुआ तो कंज्यूमर का टोटल हमारा यहाँ पे इस रो में आ गया। और आपके पास यहाँ पे मिनिमाइज करने का भी ऑप्शन है, जैसे आप देख रहे हैं सीधा ये उसके टॉप में लेके हमारी पूरी रेंज को इसने कोलैप्स कर दिया। अब सपोज करिए कि आपको ऐसे में ही मल्टीपल सब टोटल की जरूरत पड़ती है, एक सब टोटल के अंदर और भी सब टोटल आपको लगाने की जरूरत पड़ती है, तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, जो भी आपका दूसरा डेटा है, जैसे अगर हम ये बोले कि सेगमेंट वाइज और यहाँ पे हमारे पास कैटेगरी वाइज ले लेते हैं, ठीक है, कैटेगरी वाइज लेना है तो आपको पहले कैटेगरी को भी सॉर्ट करना पड़ेगा, ठीक है।
और सेगमेंट को भी सॉर्ट करना पड़ेगा। तो मैं एक बार पहले जो लगी हुई सब टोटल है इसको हटा लेता हूँ। तो इसका तरीका भी देख लेते हैं। सब टोटल में वापस जाएंगे और यहाँ पे हमारे पास रिमूव ऑल है, तो जो सब टोटल हमने लगाई थी ये हट जाएगी और वापस हमारा जैसे आउटलाइन सेक्शन यहाँ से हट गया है जो आप देख रहे हैं। तो मैं पहले कैटेगरी को सॉर्ट करता हूँ, ठीक है। ये थोड़ा सा ध्यान रखने वाली स्टेप है। अगर हमें मल्टीपल सब टोटल लगाने हैं तो जो सेकेंड लेयर है या जिसको आपको बाद में लगाना है उसको पहले सॉर्ट कर लीजिए, ठीक है। और उसके बाद जो पहला है या जो आपका पेरेंट लेबल होने वाला है जिसको आप नेस्ट कराने वाले हैं, इसको दोबारा सॉर्ट कर लीजिए। तो अभी मेरा कंज्यूमर सेक्शन मैंने सॉर्ट किया, इसके ऊपर मैंने जो हमारी कैटेगरी है इसको सॉर्ट किया हुआ है। आप यहाँ पे जाके एडवांस सॉर्ट में भी जाके कर सकते हैं कि पहले आप सॉर्ट बाय सेगमेंट करें और दूसरा आपका, जैसे हम कैटेगरी की बात कर रहे हैं तो प्रोडक्ट कैटेगरी, ठीक है, ये भी आप कर सकते हैं। एक ही साथ में आपका आउटपुट सेम ही रहने वाला है। तो अब इसके लिए क्या करेंगे, पहला सब टोटल मैं यहाँ पे लगाने वाला हूँ कि सब सेगमेंट वाइज सम करने वाला हूँ सेल्स पे, ठीक है। इसको मैंने ओके कर दिया। अब अगर आप यहाँ पे देखेंगे हमारे पास तो ये डेटा आ चुका है, ठीक है। और अब मैं इसी के ऊपर वापस मैं डेटा रेंज के अंदर ही हूँ, सब टोटल पे क्लिक कर रहा हूँ और अब मुझे करना है कैटेगरी वाइज, ठीक है। तो मैं यहाँ से कैटेगरी चूज कर रहा हूँ, ये कैटेगरी सेलेक्ट हुई और उसमें भी मुझे सम करना है, ठीक है। और आप सम यहाँ पे एक साथ में मल्टीपल कॉलम्स का भी ले सकते हो, जैसे कॉस्ट और सेल का दोनों जगह टिक कर सकते हो या एक ही कर सकते हो। तो अभी के लिए मैं खाली सेल्स को ही चूज करता हूँ। और यहाँ पे जो ध्यान रखने वाली बात है, रिप्लेस करंट सब टोटल, इसको मुझे अनचेक करना है, नहीं तो ये हटा देगा। तो इसको मैंने जैसे अनचेक किया और ओके करता हूँ तो अब यहाँ पे देखिए तीन की जगह चार लेयर हो गए। अब मैं एक बार इसे दो लेयर पे जाता हूँ, लेवल टू पे जैसे जाता हूँ तो लेवल टू में हमारा कैटेगरीज का सब, सॉरी सेगमेंट का सब टोटल आ गया, ठीक है। लेवल थ्री में अगर मैं जाता हूँ तो इन्हीं के अंदर हमारे पास जो जिस कॉलम में हमारा डेटा था उसी में से आपका सब टोटल लग के यहाँ पे आ गया। और अब जैसे आप इसको देख रहे होंगे, जो हमने शुरू में बोला कि अगर सब टोटल ऑलरेडी है तो ये दोबारा सब टोटल नहीं करता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, अगर आप एक एक सेगमेंट वाइज क्लिक करके देखते हैं तो तीनों हमारे लेवल वन के जो टोटल थे 172 मिलियन के आसपास डेटा है, ठीक है। और अगर आप पूरे रेंज को सिलेक्ट करके देखते हैं तो यहाँ पे 516 मिलियन के आसपास है। तो ये एक्सेल अपने आप ही ध्यान रखता है कि जब यहाँ पे सब टोटल लग रहा हो तो एग्जिस्टिंग सब टोटल को वो काउंट ना करे, ठीक है। तो अब एक चीज और जो हमने देखी यहाँ पे अभी के लिए, जैसे मैं लेवल थ्री में रहता हूँ जहाँ पे हमारे दोनों सब टोटल है। अभी आप यहाँ पे देख रहे होंगे जो हमारा फॉर्मूला है, जो ध्यान रखने वाली चीज, ठीक है, चाहे किसी में भी है, आपके पास रेंज आ रही है, ठीक है, किस रेंज का सब टोटल हुआ है और यहाँ पे फंक्शन नंबर आ रहा है। जैसे हमने शुरू में देखा स्लाइड में कि SUBTOTL, उसके बाद फंक्शन नंबर और रेफरेंस वन और या रेफरेंस का जो रेंज है हमारा ये कंटिन्यू रहेगा। तो यहाँ पे हमने रेंज सेलेक्ट करी हुई है, ठीक है। अब इसी तरीके से आप इसको चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप डायरेक्टली जैसे सपोज करिए कि कंज्यूमर टोटल है, लेवल टू में जाते हैं, यहाँ पे हमें इनका टोटल नहीं देखना है, अगर हमें एवरेज देखना है तो जो फंक्शन के कोड हैं ये यहाँ पे आप जैसे माउस हटाओगे तो आपके यहाँ पे दिख जाएंगे, ठीक है, एक से लेके ग्यारह तक, और फिर नीचे हमने जैसे बोला एक सौ एक से लेके एक सौ ग्यारह तक वापस। मैं यहाँ पे एवरेज करता हूँ या एक चूज करता हूँ या एक मुझे टाइप करना है, ठीक है। जैसे मैं एक को टाइप करता हूँ और फंक्शन को बंद करता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे मेरी वैल्यू चेंज हो जाएगी, ठीक है। और उसी तरह मैं यहाँ पे दूसरी जगह पे भी, दूसरे सेल में भी हमारे इसको SUBTOTL का जो फॉर्मूला है या जो उसका फंक्शन कोड है उसको चेंज कर रहा हूँ, ठीक है, एवरेज करके यहाँ पे हमारा डेटा चेंज हो गया। लेकिन अभी भी हमारे यहाँ पे SUBTOTL में लास्ट में नाइन ही है जो कि सम का कोड है, तो इस वजह से SUBTOTL वापस यहाँ पे सेम आ रहा है, ठीक है। इस तरीके से हम SUBTOTL को यूज कर सकते हैं। अब इसी में एक जल्दी से जो hidden row वाला जो कंसेप्ट है वो देख लेते हैं एक बारी। सपोज करिए कि हम सेगमेंट टू के ऊपर फर्नीचर के ऊपर काम करते हैं, ठीक है। ये डेटा है हमारा, थोड़ा बड़ा है, मैं इसको बीच में चलिए इसी में देखते हैं। फर्नीचर का टोटल अभी जो हमारे पास आया हुआ है ये है 29 मिलियन के आसपास, ठीक है। और आप यहाँ पे जैसे देख रहे हैं कि फॉर्मूला हमारा ये है SUBTOTL और नाइन में फॉर्मूला है, ठीक है। जैसे ये फॉर्मूला आप देख रहे होंगे और इसमें हमारा ये फंक्शन कोड है जो कि हमने बात करी है जो नाइन है, ठीक है। तो अब मैं इसको क्या करता हूँ, सिंपली 109 करता हूँ, ठीक है, 109 ये भी हमारा सम का ही है जैसे हमने यहाँ पे देखा, ठीक है, 109, और इसको फॉर्मूले को बंद कर देते हैं। तो अभी हमारा सेम वैल्यू है 29 मिलियन के आसपास ही है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे इन सेल्स को या इन रो को मैं हाइड कर देता हूँ, ठीक है, तो अभी आप देख रहे होंगे 29 141 हो गया। और अगर मैं इसी को और थोड़ा सा डेटा को मैं हाइड करने की कोशिश करूं जिससे आपको डिफरेंस और अच्छे से विजिबल हो, तो जैसे आप यहाँ देखेंगे अब फर्नीचर का टोटल आपका 27,464 हो गया, ठीक है। लेकिन अभी जैसे सेल हमारे हिडन ही है, जो आपने देख लिया, जो हमने पूरे रो को हाइड किया हुआ है। अगर मैं इसको सिंपली नाइन करता हूँ फंक्शन को और वापस फॉर्मूला बंद करता हूँ तो वापस हमारा जो डेटा है वो जैसे पहले था वापस उसी फेज में आ गया कि 29, 328, 698। जैसे हमने देखा कि hidden row इग्नोर करने का और hidden row को इंक्लूड करने का क्या डिफरेंस है, ये भी हमने इसमें देखा।
तो इसको आप मैनुअली भी लगा सकते हैं, आपको जहाँ पे भी लगाना है। जैसे अभी हमने यहाँ पे हालांकि एडिट करते टाइम पे हमने देख भी लिया, तो अभी मैं यहाँ पे SUBTOTAL लिखता हूँ नाइन, ठीक है, और मैं रेंज अभी के लिए पूरी रेंज ले लेता हूँ, ठीक है, तो ब्रैकेट बंद। अब अगर मैं कोई भी यहाँ पे वैल्यू चेंज करता हूँ, ठीक है, तो कैटेगरी में जैसे मैं खाली फर्नीचर लेता हूँ तो आप देख रहे होंगे ये वैल्यू हमारे चेंज होते जाएंगे। और इसी तरह यहाँ से अगर कोई मैंने और फिल्टर भी लगाया तो भी वो वैल्यू यहाँ पे चेंज हो जाएगा। सिंपली ये क्या करता है, जो हमारी फिल्टर की रेंज है, जो फिल्टर लगे हुए हैं उस डेटा के ऊपर जो हमने फंक्शन कोड डिफाइन किया उसके हिसाब से डेटा निकाल के लेके आता है। अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगी और कुछ नई जानकारी मिली तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।